नमस्कार दोस्तों स्वागेता आपका हमारे चैनल मेडिकली स्पीकिंग में और मैं हूँ आपके साथ काजल शर्मा दोस्तों पीरियेड्स के दोरान साफ सफाई हर महिला के जीवन में एक महत्पुन भूमी का निबाती है पीरियेड्स के दोरान उची देखवाल में सही उत्पादो यानि की मेंस्ट्रूल प्रोडक्ट्स का इस्तमाल करना और उन्हें नियमित रूप से बदलना शामिल होता है महिलाओ को अभी भी ये जानकारी नहीं है कि उन्हें पूरे दिन में पैड कितनी बार बदलना चाहिए जिसकी जानकारी होना बेहत जरूरी है क्योंकि इससे कई तरह की परेशानिया हो सकती है तो दोस्तो आईए जानते हैं कि महीलाओं को पैड़ ना बदलने पर यानी कि अगर वो एक दिन में एक ही पैड़ का या दो पैड़ का इस्तमाल करती हैं तो उससे क्या-क्या समस्याइं हो सकती हैं बार-बार पैड़ बदलना क्यों है जरूरी पहले यह जान लेते हैं दोस्तो periods के दोरान सफाई और सुच्छिता बनाए रखना आविशक होता है पैड सबसे व्यापक रूप से इस्तमाल किये जाने वाले periods उत्पादों में से एक है और ये आपको फ्रेश बनाए रखने और विभीन समस्याओं से बचने के लिए उन्हें नियमित रूप से बदला जाना चाहिए दोस्तो औसतन फ्लो होने पर पैड को हर चार से छे घंटे में बदला जाना चाहिए हाला कि ये ध्यान रखना बेहर जरूरी है कि पिड़तिये एक महिला का period चक्र यानि कि उनका menstrual cycle जो है वो अलग अलग तरह का हो सकता है और उसी आधार पर लगातार बदलाव की जरूरत होती है दोस्तो इसके अलावा पैड नहीं बदलने पर क्या-क्या समस्या हो सकती है आए वो जानते हैं दोस्तो पैड ना बदलने की वजह से महिलाओ को आसविधा, गंध और संक्रमन सहीत कई समस्याएं हो सकती है एक ही पैड को घंटों तक यूज करने से उसमें नमी हो सकती है और बैक्टीरिया बढ़ने का खत्रा भी बढ़ सकता है जिससे मूत्र पत के संक्रमन यानि की यूटी आई और बैक्टीरियल वेजिनोसिस जैसे संक्रमनों का खत्रा भी बढ़ सकता है दोस्तो पीरियर्स के दोरान निकलने वाले रक्त और नमी के लंबे समय तक संपर्क में रहने से तवचा में जलन और चक्कते भी हो सकते हैं इसके अलावा बहुत जादा देर तक एक ही पैड यूज करने से चेफिंग जैसी दिक्कते हो सकती हैं इस सिचुेशन में दोस्तो अराम की स्तिती बनाए रखने और तवचा से संबंदित समस्याओं को रोकने के लिए नियमित रूप से पैड को बदलना बेहत जरूरी हो जाता है दोस्तो इसके अलावा शरीर से भी बद बु आने लगती है अगर आप पैड को नहीं बदलते हैं पीरियर्स के दोरान खून जमा होने से बदबू आने लगती है, पीरियर्स के दोरान ब्लीडिंग होने में हलकी गंध होना सामानिय है लेकिन जादा देर तक बदबू बैक्टीरिया को पनपने का मौका देती है और आपको तभी पैड बदल देना चाहिए इसके अलावा दोस्तों लंबे वक्त तक एक ही पैड का इस्तमाल करने से कप्डों में धब्बे पढ़ सकते हैं और दाग भी पढ़ सकता है आए दोस्तों जानते हैं कि पीरियर्स के समय में आप अपने कैसे साफ सफाई रख सकते हैं दोस्तों पैड रखें अपने साथ पैड चुने जो लीक और दूसरी आसुविधा को रोकने में मदद करेगा इसी के साथ दोस्तों पैड को बार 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 बदले अपने पैड को हर चार से छे घंटे में बदले या फिर जरूरत हो तो अधिक बार भी बदल सकते हैं बार बार चेक करना भी जरूरी होता है सही से निपटान स्वच्छता बनाए रखने और गंद को रोकने के लिए कच्रे में फैकने से पहले इस्तमाल किये गए पैड को सैनेटरी बैग या रैपर में लपेटें इसी के साथ दोस्तों स्वच्छता भी बनाए रखें कंटेमनेशन की जोखिम को कम करने के लिए पैड बदलने से पहले और बाद में अपने हाथ जरूर धोए दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये हैल्दी टिप्स ऐसी ही और जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल मेडिकली स्पीकिंग के साथ धन्यवाद